हलो दोस्तों आप सभी का फिर से मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में आप से जेनरल नोलेच के कुछ महत्पुन सवाल पूछे जाएंगे जिनका जवाब आप लोगों को नीचे कॉमेंट बोक्स में देना है दोस्तों अगर आप कोई परत्योगी परिक्षा की तयारी कर रहे हो तो आप लोगों के लिए ये सवाल बहुत ही नोलीच फुल होंगे तो अगर आप लोगोंने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और वेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि मेरे जितने भी वीडियो में यूटूबर डालो उनके अपडेट आपको रोजाना मिलते रहे तो चलिए अश्टार्ट करते हैं सवाल नमबर एक ऐसा कौन सा जीव है जिसमें 32 दिमाग होता है सही जवाब हो जाएगा लीच सवाल नमबर दो ऐसा कौन सा जीव है जिसके 5 दिल होते है सही जवाब होगा के चुआ सवाल नमबर तीन हाथी का अउसत जीवनकाल कितना होता है सही जवाब हो जाएगा संतावन बर्स सवाल नमबर चार दुनिया का सबसे सुन्दर देश कौन सा है सही जवाब होगा सिंगापूर सवाल नमबर पांच काउन सा जानबर आगे और पीछे भी देख सकता है सही जवाब हो जाएगा गिरगिट सवाल नमबर छे विशु का सबसे अधीक आबादी वाला सहर कौन है? सही जवाब हो जाएगा टोक्यो सवाल नमबर साथ दुनिया का सबसे बड़ा महादूइप कौन सा है? सही जवाब हो जाएगा एशिया महादूइप सवाल नमबर आट विशु की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर कौन सी है? सही जवाब हो जाएगा स्वेज नहर सवाल नमबर नो किस देश में बिल्ली की हत्या करने पर मौत की सजा सुनाई जाती है? इस सवाल का जवाब देने के लिए आपको मिलते हैं फाइब सेकेंड अगर आपको इसका जवाब पता है तो प्लीज कोमेंट में बताएए सही जवाब हो जाएगा मिस्र देश में सवाल नमबर दस ऐसा कौन सा देश है जहां कप्रे पर अखबार छपता है? दोस्तों इस सवाल का जवाब देने के लिए आपको मिलते हैं फाइब सेकेंड अगर आपको इसका जवाब पता है तो प्लीज कोमेंट बॉक्स में बताएए सही जवाब हो जाएगा अस्पेन देश में सवाल नमबर ग्यारह सैमसंग मोबाइल किस देश की कमपनी है? इसका सही जवाब हो जाएगा साउथ कोरिया सवाल नमबर बारह किस देश में सवसे ज़्यादा ट्रेनी चलती है? सही जवाब होगा जापान देश में सवाल नमबर तेरा बागों का राज किसे कहा जाता है? सही जवाब हो जाएगा मद्धि परदेश को सवाल नमबर चवदा भारत के किस परधान मंतरी का जन्म पाकिस्तान में हुआ था? सही जवाब हो जाएगा मन मोहन सिंक का सवाल नमबर पंदरह बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, योजना कहां से शुरू हुई थी? इसका सही जवाब हो जाएगा हरियाना से सवाल नमबर सोला चार मिनार का निर्मान किसने करवाया था? सही जवाब हो जाएगा कुतूब सहने सवाल नमबर सत्रा कौन सा ऐसा देश है जो कभी भी अंग्रेजों का गुलाम नहीं हुआ था? सही जवाब हो जाएगा नेपाल देश सवाल नमबर अठारा ऐसा कौन सा देश है जिसकी राज़धानी नहीं है? सही जवाब हो जाएगा नोरु देश सवाल नमबर उन्निस ऐसा कौन सा देश है जहां के लोग किसी भी जानवर को खा सकते हैं? सही जवाब हो जाएगा चीन देश आपका अंतिम सवाल है शवाल नमबर बीस नालंदा विश्विद्याले को किसने नश्ट किया था? इसका सही जवाब हो जाएगा बक्तियार खिल जीन ने सवाल नमबर एक एक भालू में कितने दाथ होते हैं? सही जवाब हो जाएगा 42 दाथ सवाल नमबर दो आम आदमी पाटी की अस्थापना कब हुई? सही जवाब हो जाएगा 26 नवंबर दो हजार बारह में सवाल नमबर तीन भारत का सबसे पहला राज्य कौन सा है? सही जवाब हो जाएगा बिहार राज्य सवाल नमबर चार वह कौन सा जानबर है जो हर काम अपनी नाख से करता है? सही जवाब हो जाएगा हाथी सवाल नमबर पाँच जग्रोस पर्वत कहां इस्थित है? सही जवाब हो जाएगा इरान में सवाल नमबर चे सास बहु मंदीर कहां इस्थित है? सही जवाब हो जाएगा उदैपूर में सवाल नमबर साथ एक नवजाद सिसु की सरीर में कितनी हड्डियां होती है? सही जवाब हो जाएगा तेन सो हड्डियां सवाल नमबर आठ इटली देश का राष्टिय चिन क्या है? सही जवाब हो जाएगा सफेद लिली सवाल नमबर नो सोने और हीरे का देश किसे कहते हैं? सही जवाब हो जाएगा शावत अफडी का देश को सवाल नमबर दस किस देश में प्लाष्टिक इस्तमाल करने पर जेल की सजा दी जाती है? सही जवाब हो जाएगा इजराइल देश में सवाल नमबर ग्यारा सबजियों का राजा किसे कहा जाता है? सही जवाब होगा आलू को सवाल नमबर बारा विद्यूत का सबसे अच्छा सुचालक कौन है? इसका सही जवाब हो जाएगा चान्दी सवाल नमबर तेरा दुनिया में सबसे ज़्यादा साकाहारी लोग किस देश में है? सही जवाब होगा भारत देश में सवाल नमबर चवदा अमेरिका का खोज किस ने किया था? इस सवाल का जवाब देने के लिए आपको मिलते हैं फाइब सेकेंड अगर आपको इसका जवाब पता है तो प्लीज आप कॉमेंट बॉक्स में बताएए तो आपका टाइमर स्टार्ट होता है अब इसका सही जवाब हो जाएगा कोलम्बस ने सवाल नमबर पंदरा जापान का पुराना नाम क्या था? सही जवाब हो जाएगा निपन सवाल नमबर सोला मंदिरों का देश किस देश को कहा जाता है? सही जवाब हो जाएगा थाईलेंड देश को सवाल नमबर सत्रा दुनिया में सबसे महंगा खून किस जीव का होता है? सही जवाब हो जाएगा केक्रा का सवाल नमबर अठारा कौन सा जानबर अपनी जीव को नहीं हिला सकता है? सही जवाब हो जाएगा मगर मच्च सवाल नमबर उन्निस किस देश में आधी रात को भी सूरत चमकता है? सही जवाब होगा नोर्वे देश में आपका अंतिम सवाल है सवाल नमबर बीस कौन सा जीव पानी पीते ही मर जाता है? इस सवाल का जवाब देने के लिए आपको मिलते हैं फाइब सेकेंड अगर आपको इसका जवाब पता है तो प्लीज कोमेंट में बताएए सही जवाब हो जाएगा कंगारू रेट सवाल नमबर वन बीसु का सबसे बड़ा डेल्टा कौन है? सही जवाब हो जाएगा सुन्दर वन का डेल्टा सवाल नमबर दो भारत में सबसे पहली टैक्सी सेवा किस सहर में लागू हुई थी? सही जवाब होगा बैंग लूरू में सवाल नमबर थिडी किस देश में सबसे अमीर लोग रहते हैं? सही जवाब होगा लंदन में सवाल नमबर चार किस जीव ने अपनी मा को कभी नहीं देखा है? सही जवाब होगा बिच्छू ने सवाल नमबर पांच पूरे देश में जनता कर्फ्यू कब लगा था? सही जवाब होगा बाईस मार्च दो हजार बीस में सवाल नमबर छे नवाबों का सहर किसे कहा जाता है? सही जवाब होगा लखनव को सवाल नमबर साथ अस्टेच्यू ओफ यूनिटी किस राज में है? सही जवाब होगा बिच्छू राज में सवाल नमबर आठ मानव सरीर में विटामिन ए कहां संचित रहता है? सही जवाब हो जाएगा यक्रित में सवाल नमबर नो भारत की सरवाधिक सीमा किस देश की साथ लगती है? सही जवाब हो जाएगा बंगला देश के साथ सवाल नमबर दस वह कौन सा जानवर है जिसकी गरदन सबसे लंबी होती है? सही जवाब हो जाएगा जिराप सवाल नमबर ग्यारह नेपाल का सबसे लोग पिडिये खेल कौन सा है? सही जवाब हो जाएगा बेस बोल दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो आप प्लीज इसे लाइक कीजिए सेयर कीजिए और ऐसे है वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर लीजे क्योंकि इस परकार का नोलेज़ फूल वीडियो हर रोज मैं लाता रहता हूँ सवाल नमबर बारा चार मिनार कहां इस्थित है? सही जवाब हो जाएगा हैदरावाद में सवाल नमबर तेरा काउन सा बिटामीन घाव भरने में मदद करता है? सही जवाब होगा बिटामीन के सवाल नमबर चौदा दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कहां थी? सही जवाब होगा कोल काता सवाल नमबर पंदरा दुनिया का सबसी ज़्यादा आबादी वाला देश कौन सा है? सही जवाब हो जाएगा चीन देश सवाल नमबर सोला कौन सा पक्छी कभी पेर पर नहीं बैठता है? सही जवाब हो जाएगा टिटोनी पक्छी सवाल नमबर सत्रा भारत का सबसे उचा मिनार कौन सा है? इस सवाल का जवाब देने के लिए आपको मिलते हैं फाइव सेकेंड अगर आपको इसका जवाब पता है तो प्लीज आप इसका जवाब कोमेंट में बताएए सवाल नमबर अठरा दुनिया का सबसे बरा देश कौन सा है? सही जवाब हो जाएगा रूस देश सवाल नमबर उननिस काउन सा जानुवर लोहे के कील को भी खा सकता है? सही जवाब हो जाएगा मगर मच्छ आपका अंतिम सवाल है सवाल नमबर बीस नार्यल पानी पीने से काउन सी बिमारी ठीक हो जाती है? इस सवाल का सही जवाब होगा बलड प्रेसर तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा से भी अच्छी लगी हो नोलेज फूल लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कीजे और अपने दोस्तों और पड़िवारों में सेयर कीजे और इसी परकार के वीडियो को देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीज क्योंकि मैं इस परकार के वीडियो हर रोज लाता रहता हूँ तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू सवाल नमबर एक चांद पर पानी की खोज सबसे पहले किस देश ने की थी सही जवाब हो जाएगा भारत ने सवाल नमबर दो राष्टिय पक्छी दिवस किस तिथी को मनाया जाता है सही जवाब है बारा नवंबर को सवाल नमबर तीन घर में कौन सा पउधा लगाने से मच्छर नहीं आते हैं सही जवाब हो जाएगा गेंदा का पउधा सवाल नमबर चार कौन सा जीव भूख लगने पर कंकर पत्थर सब खा लेता है सही जवाब हो जाएगा सुतुर मुर्ग पक्छी सवाल नमबर पाँच भारत के किस राज में रावन का मंदिर है सही जवाब हो जाएगा राजस्थान में सवाल नमबर छे सबसे अधीक पसू किस देश में पाया जाता है सही जवाब हो जाएगा भारत में सवाल नमबर साथ किस जीव को किसान का मित्र कहा जाता है सही जवाब हो जाएगा केचुआ को सवाल नमबर आठ नागिन जील भारत में कहां इस्थित है सही जवाब हो जाएगा जम्मू कस्मीर में सवाल नमबर नो किस फल में कभी भी कीरे नहीं लगते है आपका सही जवाब हो जाएगा नारियल के फल में सवाल नमबर दस ट्रेन को रोकने के लिए किस रंग के जण्डे का पड़ियोग करते हैं सही जवाब हो जाएगा लाल जण्डे सवाल नमबर ग्यारा गन्ना की खेती भारत में सरवाधिक कहां होती हैं? सही जवाब हो जाएगा उत्तर परदेश में अगर आपको ये वीडियो थोड़ी से भी अच्छी लग रही है तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में सेयर करें और इसी परकार के नोलेश्फूल वीडियो को देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें सवाल नमबर बारा सबसे ज़्यादा आलू किस देश में पैदा होता है? सही जवाब हो जाएगा चीन देश में सवाल नमबर तेरा किस देश में खट्टा सहद मिलता है? सही जवाब हो जाएगा ब्राजिल में सवाल नमबर चौदा किस देश में सबसे कम एम्बूलेंस है? सही जवाब होगा वेटिकन सिटी सवाल नमबर पंदरा सबसे पहले नोट बंदी किस देश में हुई? सही जवाब होगा घाना देश में सवाल नमबर सोला किस देश के लोग साप खाते हैं? सही जवाब होगा चेन देश के लोग सवाल नमबर सत्रा दुनिया का सबसे ज़्यादा ओक्सीजन देने वाला पेर कौन सा है? सही जवाब होगा पीपल का पेर सवाल नमबर अठारा किस देश में फोटो खीचना अपराध माना जाता है? सही जवाब हो जाएगा तुर्क मेनिस्तान में सवाल नमबर उन्निस किस अस्थान को गंगा योमना नदी का संगम अस्थल कहते हैं? सही जवाब होगा इलाहाबाद को आपका अंतिम सवाल है सवाल नमबर बीस किस देश की लड़कियां कपड़े नहीं पहनती है? इसका सही जवाब होगा मैं इस परकार के वीडियो हर रोज लाता रहता हूँ तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू